देखिए, बात होने जा रही है Ampere's Circuital Law. है क्या चीज़, पहली बात तो यूज़ किस लिए किया जाता है। देखिए, जब हमने <clears throat> charge के बारे में पढ़ा कि चार्ज अपने चारों ओर एक इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट करता है, ठीक है, कब तक? जब तक कि वो बैठा रहता है। जैसे आप बैठे बैठे एक फील्ड क्रिएट कर रहे हो, वो कंस्ट्रक्टिव फील्ड भी हो सकता है और डिस्ट्रक्टिव फील्ड भी हो सकता है। अच्छा, वो आ रहे होंगे डिस्ट्रक्टिव फील्ड वाले <laughs> आ जाएं जरा। तो चार्ज अपने चारों ओर फील्ड क्रिएट करता है, ठीक है। तो फील्ड निकालने का फार्मूला क्या था? E is equal to K Q upon R square, ठीक है। और फील्ड निकालने के फार्मूला एक गॉस साहब ने भी दिया था। गॉस ने क्या कहा था कि अगर किसी चार्ज को किसी सरफेस के अंदर इनक्लोज कर दिया जाए तो उसके चारों ओर इलेक्ट्रिक फील्ड निकलता है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स जिसको कहते हैं आप, है ना। और उस इलेक्ट्रिक फ्लक्स की जो वैल्यू गॉस साहब ने दिया था वो नो था Q upon epsilon naught. Actually में इलेक्ट्रिक फ्लक्स होता है इलेक्ट्रिक फील्ड, वो तो इलेक्ट्रिक फील्ड की मात्रा कितनी है उसको हम इलेक्ट्रिक फ्लक्स कहते हैं। तो जनरली इलेक्ट्रिक फील्ड किस वजह से क्रिएट हो रहा है? चार्ज की वजह से। तो मतलब चार्ज जितना स्ट्रांग होगा इलेक्ट्रिक फील्ड उतना ही स्ट्रांग होगा, कह सकते हैं ना। तो यूँ कहिए चार्ज ही जब क्रिएट कर रहा है इलेक्ट्रिक फील्ड, तो जितना इलेक्ट्रिक फील्ड उतना चार्ज। लेकिन मीडियम क्या करता है, उसको अपने हिसाब से जाने देता है, रोक लेता है उसको, उसकी परमिटिविटी होती है। तो इतना इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास होता है जिसको हम कहते थे फाई ई, याद है, जिसको कहते थे close integral of E dot ds। तो यहाँ से हम इलेक्ट्रिक फील्ड निकालते थे, यही निकालते थे ना। तो यानी इलेक्ट्रिक फील्ड निकालने का एक अल्टरनेटिव मेथड क्या था? गॉस का जो नियम था। उसी प्रकार से मैग्नेटिक फील्ड जो हमने निकालना शुरू किया तो किसी हमने कहा भाई चार्ज जब चलना शुरू करता है तो करंट फ्लो होती है। चार्ज अपने आप तो चलेगा नहीं, क्योंकि अपने आप कोई काम करता ही कहाँ है जब तक डंडा ना दिखाओ, जब तक एक डंडा फील्ड ना हो। अभी तो आप लोग मार नहीं खाते हो ना, हम लोग तो मालूम है, कहीं बालक के रूप सुनाओ तो <clears throat> बालक के रूप मास्टर ऐसे नहीं सुनता था, पहले हाथ पकड़ता था, कमर को पीछे करो, डंडा कमर के बराबर, अब बालक के रूप सुनाओ। अब उनको नहीं मालूम है कि बालक आधा दिमाग तो बालक के रूप में, आधा तो डंडा पे है, पूरा दिमाग जब बालक में लग नहीं रहा है तो तीनों विभक्तियां कैसे सही आएंगी। लेकिन अब क्या बताया जाए, और जरा सा बालको बालका बालकम गड़बड़ कियो ताहे चले। <clears throat> तो वो कौन सा फील्ड था? वो डंडा फील्ड था, टीचर फील्ड था। उस फील्ड की वजह से हम लोगों को फोर्स लगता था और हम लोग चलना शुरू कर देते थे। तो जब चार्ज को हम बैटरी से <clears throat> conductor को जोड़ते थे तो बैटरी एक इलेक्ट्रिक फील्ड लगाती थी और चार्ज चलना शुरू कर देते थे, यानी करंट फ्लो होने लगती थी। जब चार्ज चलते हैं यानी करंट फ्लो होती है तो क्या उसके चारों ओर इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट होता है? नहीं होता है, क्योंकि नेट इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होता है? चार्ज अगर एक्सेलरेट कर रहे होंगे तब तो फील्ड क्रिएट होगा। <clears throat> अगर वो ड्रिफ्ट वेलोसिटी से चल रहे हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट नहीं होगा। इसके बारे में हमने इसके पहले बात की है, है ना। तो मैग्नेटिक फील्ड के लिए कहा गया कि चार्ज चलते हैं तो करंट फ्लो होती है और करंट फ्लो होती है तो मैग्नेटिक फील्ड होता है। तो मैग्नेटिक फील्ड निकालने के लिए मेरे पास फॉर्मूला कौन सा था? Biot Savart's law. क्या कहता था वो बायोसेवर्ट्स लॉ कि भाई अगर <clears throat> मान लिया कोई ये एक <clears throat> current element है आइडियल और वो आर डिस्टेंस पर किसी पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट कर रहा है, तो उस मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला क्या था? dB is equal to mu naught upon 4 pi I dl sine theta upon r square, याद है ना। एम्पियर साहब ने इसको दूसरी तरीके से समझाया, तो उसको कहते हैं Ampere's Circuital Law. देखो Ampere's Circuital Law होता क्या है, इसको समझाने का अपना अपना तरीका है, सब कोई किसी तरीके से समझाता है, किसी तरीके से समझाता है, जो भी आपको समझ में आए। एम्पियर साहब ने कहा, <clears throat> पहले तो स्टेटमेंट हम बाद में बताएंगे, कि जैसे ये एक straight infinite current carrying conductor है, वो पानी है और कुछ नहीं है। According to Ampere circuital law, the line integral of the magnetic field around any closed circuit is equal to the mu naught times the current I threading through this closed circuit, threading through this closed circuit, threading through this closed circuit। यानी ये करंट I flow रही है, ठीक है, इसके चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड है। डायरेक्शन क्या है मैग्नेटिक फील्ड की? इसको क्लोज करता हुआ ऐसे। तो हमने क्या कहा कि एक हमको मान लिया P point पर मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, तो हमने क्या कहा कि एक ऐसा लूप बनाएंगे जो इस पॉइंट को इनक्लोज करेगा, मतलब इस पॉइंट से होकर के जाएगा और एक करंट कैरिंग कंडक्टर उसके अंदर से गुजरेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से उन्होंने कहा कि ये है, ये इसके अंदर से करंट जो है, करंट का वायर निकल रहा है, ये मैग्नेटिक फील्ड है बी और ये लेंथ है डीएल। तो उन्होंने कहा कि line integral B dot dl, dl के रेस्पेक्ट में जब करते हैं तो उसको लाइन इंटीग्रल कहते हैं। चूंकि ये सर्किट क्लोज कर दिया है आपने, इसलिए क्लोज इंटीग्रल होगा, किसके इक्वल होगा? Mu naught times of I. ये Ampere's Circuital Law होता है। समझ आई बात? ये तो इसका स्टेटमेंट है, वो तो समझाने के लिए कहानी बताई गई थी। अब इसकी वैल्यू प्रूफ कर लेते हैं, एम्पियर्स लॉ प्रूफ कर लेते हैं।
देखिए हमने कहा सपोज करिए एक करंट I है किसी वायर में फ्लो हो रही है, स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर, इसमें करंट I flow हो रही है और इससे आर डिस्टेंस पर एक पॉइंट P है जहां पर मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू निकालनी है। मैग्नेटिक फील्ड नहीं निकालना है, मतलब P point पर हमने ले लिया है, इनकी हेल्प से मैग्नेटिक फील्ड निकालेंगे हम, ठीक है। तो हमने क्या किया, इस वायर को सेंटर मानते हुए और एक लूप बनाया, लूप बनाया हमने, स्फीयर नहीं बनाया, एक लूप बनाया, ठीक है, जो कि इस पॉइंट से होकर के जाता है। अब बताइए मैग्नेटिक फील्ड इस लूप में हर जगह कैसा होगा? इस लूप के टेंजेंशियल होगा हर जगह। देखिए ध्यान से, यह ऐसे इधर होगा, ये इधर होगा, थोड़ा ज़्यादा उधर हो गया, ये इधर होगा, ये इधर होगा, ऐसे तो होगा, यही तो मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन होगी इसमें, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर एक छोटी सी लेंथ dl ले लें और close integral B dot dl ले लें, तो एक्चुअली में B और dl के बीच में एंगल कितना है? 90 दिख रहा है। अरे वाह <laughs> भाई साहब, B भी इधर जा रहा है, dl भी इधर जा रहा है, तुमको 90 दिख रहा है, हैं? बोले 90 में 9 हटा के, हैं? नहीं, हमने क्या पूछा, B और dl के बीच कितना एंगल है ना, तो यानी कि इसकी अगर वैल्यू निकालें क्लोज इंटीग्रल, तो यह B dl cos 0 हो जाएगा, ठीक है। B बाहर हो गया, इंटीग्रल किसका हो गया, इंटीग्रल होगा केवल dl का है। dl is a small length, और इंटीग्रल का मतलब क्या होता है कि आपने इस लूप की small length dl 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 लेकर के सबको उठा के आपने ऐड कर दिया है, तो टोटल इसका एडिशन कितना होगा, 2 पाई are. तो यानी कि आप b into इसको क्या लिखेंगे, 2 पाई are. B क्या है, B है मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड होता होगा ना, तो मैग्नेटिक फील्ड किसी इनफाइनाइट वायर के आर डिस्टेंस में कितना होता है, mu naught upon 2 pi I upon R. किसी इनफाइनाइट वायर से आर डिस्टेंस पर मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू क्या होती है? बोले इतना बड़ा फार्मूला कहाँ याद है, <laughs> ऐसे कहीं याद होता है, हैं? नहीं, अब तो हम बता ही चुके हैं, यही तो होता ही है। आपको याद होगा एक फाइनाइट वायर के लिए हमने यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड निकाला था जिसमें ये phi 1 phi 2 लिया था, याद है? और बाद में जब इनफाइनाइट वायर लिया था तो इस phi 1 phi 2 की वैल्यू 90 हो गई थी। तो B यहाँ पर क्या हो गया, mu naught upon 2 pi I upon R, R small ले लो चूंकि आपने यहाँ पर, और into 2 pi R, cancelling वैंसलिंग करिए तो क्या आएगी value, mu naught times of I हो गया। यही तो Ampere's Circuital Law है। और एक खास बात देखिए, अभी मत देखिए, अभी आप यही लिखिए, समझ में आ गई Ampere's Circuital Law है बड़ा टेक्निकल, तो 3 लाइन का, लेकिन थोड़ा समझने में कंफ्यूजन करता है, नोट करिए।
Mu naught upon 2 pi I
और ले कर लो बात। इनफाइनाइट वायर अगर है, एक इनफाइनाइट वायर है और इससे आर डिस्टेंस पर मैग्नेटिक फील्ड का फार्मूला होता है mu naught upon 2 pi I upon R. ये प्रूव भी कराया गया है और बहुत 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 इंपॉर्टेंट ये फार्मूला है, ठीक, नोट करिए इसको। <clears throat> जहाँ इसका स्टेटमेंट आपने लिखा है उसमें आपने लिखा, जरा स्टेटमेंट दोबारा पढ़िए, इसमें बताया गया था line integral of the magnetic field around any close circuit is equal to the mu naught times of the total current, net current लिखिए, नेट करंट इन क्लोज। वहाँ जहाँ करंट लिखा है ना वहाँ नेट करंट लिख लीजिएगा, इसका पहले मतलब समझ लीजिएगा। कर दिया, यानी कि जरा समझने की कोशिश करो ये कहे क्या रहे हैं। जैसे मान लिया दो वायर होते, अब मैं दो वायर ऐसे ऐसे बनाने में दिक्कत होती है कि ये हमने दो वायर ले लिए है ना, एक वायर ये ले लिया और एक वायर ये ले लिया, और इससे इस बोर्ड से निकाल दिया, बोर्ड में छेद करके निकाल दिया वायर, ठीक है। और एक में करंट हमने फ्लो करा दिया ऐसे और एक में फ्लो करा दी ऐसे। समझ में आ रहा है कैसे मैंने करंट फ्लो कराई है? इसमें इनवर्ड करंट जा रही है और इसमें आउटवर्ड करंट जा रही है, ठीक है। अब दो वायर यहाँ लेंगे तो अलग अलग होंगे, अगर एक ही में जोड़ देते हम दो वायर <clears throat> तो करंट तो एक ही डायरेक्शन फ्लो होती, ठीक है। और हम दोनों अपने अपने मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करेंगे। और हमने क्या किया, किसी पॉइंट पर हमको एक पी ले लिया और हमने इस दोनों वायर को इनक्लोज कर दिया, ठीक है। तो अब बताइए मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन देख लेते हैं। देखो ये जो वायर है इसमें जो करंट फ्लो हो रही है, इसमें करंट डायरेक्शन क्या है, इनवर्ड। तो मैग्नेटिक फील्ड इस तरीके से होगा, ये होता है ना मैग्नेटिक फील्ड। <clears throat> कहा दायां हाथ लीजिए, अंगूठा करंट डायरेक्शन में, तो जिधर उंगलियां इसको इंसर्कल करती हैं, बोले उंगलियां उल्टा इंसर्कल कर दें तो, अरे कहाँ से उल्टा कर देंगे, क्या तो भूत की उंगलियां हैं का, मतलब बड़ी मेरी फ्लेक्सिबल उंगलियां हैं, हमने ऐसे मोड़ दिया, वो ऐसे ठीक नहीं भाई। यहाँ करंट कैसे फ्लो हो रही है, यहाँ करंट बाहर फ्लो हो रही है, यहाँ मैग्नेटिक फील्ड इधर होगा, तो क्या दो मैग्नेटिक फील्ड होंगे? नहीं, दोनों का एक इफेक्ट होगा, जिसका ज़्यादा इफेक्ट होगा नेट मैग्नेटिक फील्ड उधर ही होगा। तो अगर मैं मान लूँ कि मैग्नेटिक फील्ड इधर है, तो ये मान लीजिए मैग्नेटिक फील्ड बी है और ये लेंथ कितनी है, डीएल है करंट। अब इसको हमको ये करंट ऐसे फ्लो हो रही है, ठीक है, ये दो वायर हैं, तो जो आपका बी डॉट डीएल होगा वो mu naught times of net current है। जैसे ये I1 है और ये I2 है, तो अब आपको देखना ये है कि I1 minus I2 लिखेंगे, I1 plus I2 लिखेंगे। करंट डायरेक्शन अलग अलग है ना, और अलग है तो माइनस करोगे, सेम है तो भाई अलग अलग होने की वजह से दोनों मैग्नेटिक फील्ड उल्टी डायरेक्शन में इफेक्ट कर रहे हैं ना, तो नेट जीरो भी हो सकता है। अगर दोनों में करंट I होती तो नेट करंट कितनी हो जाती? जीरो। तो टोटल मैग्नेटिक फील्ड <clears throat> zero. तो अगर बहुत सारी करंट निकल रही हैं तो नेट मैग्नेटिक फील्ड वहां निकालने के लिए नेट करंट लेनी पड़ती है, ध्यान रखिएगा। समझ में आई बात नहीं आई? अब वो न्यूमेरिकल लगाते वक्त भाई यहाँ तो I1 I2 में किसी को आप ज़्यादा बड़ा छोटा मान सकते हैं। अच्छा ये बताओ, इसको मानने के लिए हमने बड़ा किसको माना? माना ये करंट I1 I2 यहाँ जीरो नहीं है, तो बताइए I1 बड़ा है I2 बड़ा है? ये कह रहे हैं I1 बड़ा है। कहने क्यों आपने कहा I1 बड़ा है? उसकी डायरेक्शन कहाँ है भाई साहब? I1 अंदर की तरफ है और मैग्नेटिक फील्ड ऐसे होना चाहिए। I1 direction कहाँ है? यानी ये डायरेक्शन I2 के हिसाब से है ना, तो यहाँ नेट करंट कितनी नहीं जाएगी? I2 minus I1। और अगर <clears throat> magnetic field, अगर यहाँ पर करंट होती ही ना, कोई बगल में वायर होता उसकी वजह से यहाँ पर वायर होता तब, तो यहाँ पर B dot DL कितना होता? जीरो। भाई करंट नहीं है ना अंदर, ठीक है, तो B dot DL कितना होता? जीरो। उसका दो रीजन भी है। बोले ऐसे कैसे जीरो हो जाएगा? भाई एक सिंपल सी बात समझिएगा, अगर ये वायर इधर होता, मान लेते हैं करंट इसके अंदर नहीं है, तो अकॉर्डिंग टू Ampere's Law ये जीरो हो गया। लेकिन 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 मैं मान लूँ तो बोले क्या ये मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट नहीं कर रहा है? भाई चलो आपने जो पॉइंट माना है, मतलब यहाँ आपने पॉइंट माना था और आपने क्या किया है, <clears throat> एक इस पॉइंट को लेते हुए एक लूप बना दिया है। तो अगर इस लूप के बाहर कोई करंट फ्लो हो रही है किसी वायर में, तो क्या वो वायर मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट नहीं कर रहा है? कर रहा है। तो मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट कर रहा है तो B dot DL zero क्यों हो रहा है इसमें? देखो ध्यान से, इसमें जो मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होगा उसकी डायरेक्शन ऐसे होगी, ठीक है, यानी वो मैग्नेटिक फील्ड ऐसे होगा ना, ऐसे। अब जरा 3D के हिसाब से सोचिएगा, जब थोड़ा और दूरी बढ़ाओगे तो आपका मैग्नेटिक फील्ड इस लूप के अंदर चला गया, जा रहा ना, और बाद में इस लूप के बाहर निकल जाएगा, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड भी जा रहा है और बाहर भी निकल जा रहा है। फिजिक्स कहती है कि अगर मान ले कोई, आपको याद होगा जब हमने गॉस थ्योरम बताई थी कि भाई अगर चार्ज आप गॉस लूप के बाहर रखते हो तब नेट इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होता था? जीरो होता था। क्यों? है? तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स जीरो होगा तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स इलेक्ट्रिक फील्ड ही तो होता है। इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या चीज़ है? इलेक्ट्रिक फील्ड ही तो है ना। इलेक्ट्रिक फील्ड की मात्रा ही तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स होती है, नहीं होती है। इलेक्ट्रिक फ्लक्स और फील्ड अलग अलग चीज़ें हैं, कैलकुलेट करने का तरीका अलग है। अगर आप मुंह खोला है झाड़ू घुसेड़ दें आपका, तो जा तो मुंह में जो झाड़ू की सींकें जा रही है ना, ज़्यादा सींकें जाएंगी तो आप कहेंगे झाड़ू फ्लक्स ज़्यादा। तो नियमता इलेक्ट्रिक फ्लक्स का मतलब है तो इलेक्ट्रिक फील्ड ही ना।
तो उस सरफेस के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड गया और बाहर निकल गया। फिजिक्स कह रही भाई इसके अंदर कोई फील्ड नहीं है। तो इनवर्ड फील्ड को हमने क्या माना था, नेगेटिव, और आउटवर्ड को पॉजिटिव, या इनवर्ड को पॉजिटिव आउटवर्ड को नेगेटिव। तो ये मैग्नेटिक फील्ड अंदर गया और बाहर निकल आया, तो नेट मैग्नेटिक फील्ड कितना हो गया, जीरो। तो यानी गॉसियन सरफेस के अगर बाहर कोई करंट एलिमेंट है इस प्रकार से, तो अभी मैग्नेटिक B dot dl कितना होगा, जीरो होगा। ठीक है, तो ये आपका एम्पियर्स लॉ है। ठीक, देखिए जैसे गॉस लॉ का इस्तेमाल करके हम क्या निकालते थे, मैग्नेटिक इलेक्ट्रिक फील्ड, यानी गॉस लॉ इलेक्ट्रिक फील्ड देता था। उसी प्रकार से एम्पियर्स लॉ को हम यूज करके या क्या निकालेंगे, मैग्नेटिक फील्ड। तो पहला है magnetic field due to a long straight current carrying conductor, ये प्रूफ आपने किया है, 5152 को 90 करके हमने बताया था। अब उन्होंने कहा एम्पियर्स लॉ का यूज करके बताओ। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, कहेंगे ये एक long straight current carrying conductor है, इसकी लेंथ कितनी है, इनफाइनाइट है, इसकी फाइनाइट नहीं है, फिलहाल फाइनाइट होगी, लेकिन जितना हमको दिख रहा है उसके बाद हम नहीं देख पा रहे हैं, बहुत बड़ा ही वायर है। और उसमें करंट कितनी फ्लो हो रही है, आई, और उससे आर डिस्टेंस पर एक पॉइंट पी है <clears throat> जहां पर मैग्नेटिक फील्ड हमको निकालना है with the help of Ampere's law, Ampere's law का इस्तेमाल करके। तो हमने क्या कहा, taking this wire as a centre, ठीक है, we draw an Amperian loop. जैसे वहां पर गॉसियन लूप होता था, यहाँ पर एम्पीरियन लूप होता है। एम्पीरियन लूप इस प्रकार से इसमें एक एम्पीरियन लूप हमने बना दिया। ठीक है, कितनी डिस्टेंस पर है ये वायर, ये वायर थ्रेडिंग करा है इसलिए यहाँ से हटा दिया, तार टूटा नहीं है, तार इस प्रकार के अंदर से निकला है। हमें ऐसा लग रहा 3D diagram बड़ा अच्छा बना हो, अब तुम्हें महसूस हो रहा ना हो रहा हो आप जानो। और इसे आर डिस्टेंस पर आपको मैग्नेटिक फील्ड निकालना था। <clears throat> तो हमने एक एम्पीरियन लूप बना दिया और एम्पीरियन लूप में ये मैग्नेटिक फील्ड बी है और ये लेंथ कितनी है, dl है। तो close in by Ampere's law, पहले जो हमने डायग्राम के बारे में बताया उसको थोड़ा बहुत लिखना पड़ेगा, लेकिन इतना मत लिखिएगा कि एग्जामिनर ढूंढता रहे कि मैथमेटिक्स कहाँ है। <clears throat> हम जानते हो ये ऐसा होता है, बहुत अच्छा तार है, ये सीधा सीधा तार है, मतलब बहुत लोग लिखते हैं, उन्हें 3 घंटा यूटिलाइज करना होता है तो पूरी कहानी लिख देते हैं। By Ampere's law, Ampere's circuital law, circuital law, Ampere circuital law क्या कहता है, close integral of B dot dl, proof नहीं करना है इसलिए हम लिखते हैं mu naught times of current. Current अब जैसी मानी वैसी लिख दूं, ठीक है। बी और डीएल के बीच में एंगल कितना है, हाँ, tan 60 degree. कहेंगे 90 का था गलत, अब जीरो का था कुछ चेंज कर देते भाई, टॉपिक चेंज तो एंगल तो चेंज हो जाएगा, बार बार जीरो ही लिखो। जीरो यहाँ पर है, close integral of B dl cos 0 बराबर mu naught times of I। B अलग कर दिया और dl की वैल्यू कितनी है, 2 pi r is equal mu naught times of I। तो B की वैल्यू क्या आएगी, mu naught upon 2 pi I upon r। यही तो मैग्नेटिक फील्ड होता है, ठीक है, समझ में बात नहीं आई। इसको कहते हैं स्टूडेंट को मूर्ख बनाना। बोले कैसे? अब भाई देखो हम नहीं बना रहे हैं, जैसा मेथड दिया गया वैसे। अबे हम कोई साइंटिस्ट थोड़ी हैं कि हम देखो ध्यान से भैया, मैग्नेटिक फील्ड को प्रूफ, एम्पियर्स लॉ को प्रूफ करने के लिए हम यही फार्मूला तो यूज किए थे, यही यूज किया था ना, तो मैग्नेटिक फील्ड तो यही निकलने ही वाला है। अगर आप किसी चीज़ का मान लिया आप कहते हैं कि length into breadth is equal to 50 है और यहाँ पर y की वैल्यू 2 लिख दें तो x 25 निकलेगा, ठीक है। और अगले क्वेश्चन में आप कह दें कि x into Y बराबर 50 है, आप जानते हैं x 25 होता है, आपने प्रूफ किया है पहले, बोले हाँ x को 25 रखो तो y की वैल्यू क्या निकलेगी? अरे भैया y को 2 रख के ही तो x आपने 25 निकाला था। तो जब हम यही फार्मूला यूज करके एम्पियर्स लॉ प्रूफ किए थे तो एम्पियर्स लॉ को अप्लाई करके x into लिखा हुआ है मैंने, हम बोल क्या रहे थे, हम बोल क्या रहे थे?
हाँ, इंटू प्लस लिखा है।
देखो भैया ऐसा है, देखो जैसे जैसे नहीं नहीं नहीं, जो बोला जाएगा वही किया जाएगा, लिखा नहीं होगा, इसीलिए ये ध्यान देना पड़ेगा। और ये इंटू भी होता है, आप अलग अलग एंगल देखिए, यहाँ से देखिए इस डायरेक्शन, यहाँ से देखिए इस डायरेक्शन, देखो क्या दिख रहा है आपको भाई, देखो ये प्लस है, ये प्लस है, अगर यहाँ से कोई आदमी देखेगा तो क्या लगेगा उसको? ये डिपेंड करता है कि आप किस एंगल से उसको देख रहे हैं। आपने एक मिनट, आपने एरर, आपने अब एग्जामिनर खोपड़ी आए, आपने एरर पढ़ी होगी ना, उसमें सिस्टमेटिक एरर में एक बताया था कि मेजरमेंट एरर होती है, कि अगर मैं कोई चीज़ का मान लिया आप <clears throat> कोई स्केल से कोई चीज़ मेजर कर रहे हो और ये मान लिया 0.1 है और ये 0 या 0 है या 0.2 है, और आप यहाँ से देख रहे हो तो 0.1 देखोगे, और कोई यहाँ से देखेगा अगर तो उसको ये वाला पॉइंट दिखाई पड़ेगा, ठीक है, कोई यहाँ से देखेगा तो उसको ऐसे दिखाई पड़ेगा। तो ये तुम उधर से देख रहे थे। तो ये एम्पियर्स लॉ के हिसाब से magnetic field due to straight current carrying conductor होगा। लेकिन जब आपसे कहा जाएगा कि एम्पियर्स लॉ का यूज करके आपको इसको निकालना है तब एम्पियर्स लॉ अप्लाई करेंगे, अदरवाइज पीछे वाला जो लॉ है वही इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान रखिए, ठीक है, इसको कर डालिएगा।